हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं मार्केट व्यू के बारे में एंड कुछ मेजर स्टॉक्स के बारे में एंड कुछ ओवरव्यू के बारे में जो हमने पहले बताया था। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आज पहले अपनी कैंडल देख लेते हैं, आज की कैंडल कैसी बनी है। तो जैसा कि मैं आपको काफ़ी टाइम से बताता आ रहा था कि देखिए ये जो रेंज है वो मार्केट एक रेंज में चल रहा है। अभी आज हमें थोड़ा gap up gap down opening देखने को मिला और गैप डाउन ओपनिंग होने के बाद आप देख सकते हो कि हमें अपने डिमांड जोन में एंट्री मिली। अभी देखो, आप देखोगे कि एक डिमांड जोन में एंट्री मिली, ये मैंने अपडेट भी किया था टेलीग्राम चैनल में, लेकिन उसके बाद आपको थोड़ा डाउन साइड मोमेंटम देखने को मिला, लेकिन वहाँ से हमें कंफर्मेशन एंट्री मिली। अभी देखिए होता क्या है कि एंट्री काफ़ी टाइप की होती हैं। अभी एक होता है कंफर्मेशन एंट्री, तो कंफर्मेशन एंट्री मैं काफ़ी बार स्टॉक्स के थ्रू और काफ़ी बार मतलब बता चुका हूँ वो चीज़ें कि कंफर्मेशन एंट्री क्या होती है। अभी ऐसा होता है ना, जब हमें डर लग रहा होता है कि हो सकता है यार ये एरिया में एंट्री मैं ले लूँ और ये स्टॉप लॉस हो जाए मेरा, तो उसका उसके लिए हम वेट करते हैं कि पहले एक बार यहाँ से रिएक्शन आ जाए। तो जो रिएक्शन आएगा ऑब्वियस सी बात है एक रेड कैंडल बनी होगी उसमें पहले जब प्राइस गिरा है तो यहाँ पर, और जब प्राइस गिरा है यहाँ से अपसाइड मोमेंटम गया तो वहाँ एक डिमांड जोन बना होगा, छोटा डिमांड जोन। तो उस छोटे डिमांड जोन में हमारा प्लानिंग ये रहता है कि हमें उस छोटे डिमांड जोन में एक कंफर्मेशन एंट्री लेनी है। मार्केट ने देखिए कंसोलिडेशन किया, एक ये पाँच मिनट के एरिया ने इसको रोके रखा और यहाँ पर एक कंफर्मेशन एंट्री हमें मिली, और कंफर्मेशन एंट्री के बाद देखिए क्या मोमेंटम देखने को मिला है। अभी ये चीज़ें प्रॉपर आपको कल के वीडियो में उठा के देख सकते हो, अभी मेरे वर्ड को देख सकते हो कि अभी मैं क्या बोल रहा हूँ और कल क्या बोल रहा था। तो अभी जो चीज़ें हम पहले से प्लान कर रहे थे वही सेम चीज़ें आज हुई हैं, और आज होने के बाद देखिए कितना अच्छा मोमेंटम हमें देखने को मिला है। तो अभी अगर हम सब कुछ रिमूव कर दें चार्ट से और इस पर हम देखने की कोशिश करें कि फ्रेश अभी क्या है, तो वो अभी आप देखो पचहत्तर मिनट के टाइम फ्रेम पर जो मैंने टारगेट आपको बोला था, एटलीस्ट टारगेट तो हमारा यही रहेगा। इसको अभी थोड़ा और अच्छे से देख लेते हैं। तो एक सौ पच्चीस मिनट के टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग एक ब्रॉड रेंज मैं आपको ये बता देता हूँ कि ये वाला एरिया, अभी ये एरिया एक फ्रेश एरिया है क्योंकि देखिए इससे थोड़ा बहुत नीचे मतलब, लेकिन इसका अचीवमेंट इसका भी कुछ नहीं है, तो मतलब मार्केट तो सॉलिड लगी रही है। अभी एक सौ पच्चीस मिनट पे देखें, एक सौ पच्चीस मिनट पे देख लिया, पचहत्तर मिनट पर देखें तो सेम पचहत्तर मिनट पर भी सेम एरिया यही बन रहा है। और अगर पंद्रह मिनट पर अगर इसको देखें तो पंद्रह मिनट के हिसाब से इसमें यहाँ पर कुछ दिख रहा है मेरे को, जो कि थोड़ा बहुत कैंडल स्टिक दिख रही हैं, जो कह सकते हो कि इसको सप्लाई जोन जैसा हम मान सकते हैं। और ये रहा हमारा सप्लाई जोन के मतलब सब, ये इतना अच्छा स्ट्रक्चर नहीं है, तो उसको देख के मेरे को तो कोई वाइब ही नहीं आ रही कि यहाँ से हो सकता है कि आपको थोड़ा बहुत कंसोलिडेट टाइप करे ये एरिया और आपको यहाँ से एक अच्छा अपसाइड मोमेंटम देखने को मिले। लेकिन अभी देखिए मार्केट जैसा कि मैं बोल रहा हूँ साइडवेज जैसा स्ट्रक्चर को ही फॉलो कर रही है, बिल्कुल साइडवेज जैसा है। लेकिन अभी वो थोड़ा जो फॉल हुआ है उस फॉल से फ्यूल तो ऐड डेफिनेटली हुआ होगा ट्रेडिंग मतलब मार्केट के अंदर। तो अभी ये वीकली का एरिया जो हमारा था, प्राइस चल रहा है वीकली के एरिया से, बिल्कुल टेस्ट करने के बाद डिमांड जोन को वहाँ से चल रहा है। तो ऐसा नहीं है कि ये मोमेंटम ना दिखाएगा, ये मोमेंटम डेफिनेटली दिखाएगा।
और पचहत्तर मिनट पर अभी हमारा एक ये एरिया है, यहाँ से हम प्रॉफिट बुकिंग का सोचेंगे। जो लोग यहाँ से एंट्री बनाए हैं, ज़रूरी नहीं निफ्टी में आप एंट्री बनाए हो, आप इससे अलग किसी स्टॉक्स में एंट्री बनाए होगे, क्योंकि निफ्टी एक ब्रॉड सेक्टर है, मतलब सभी स्टॉक्स का एक तरीके से कह सकते हो कि सेक्टर है, क्योंकि इसमें निफ्टी में हमारी इंडिया की टॉप टाइप मतलब टॉप अच्छी कंपनीज आती हैं। तो अभी इसमें हर सेक्टर की कंपनीज हैं, तो उसके अकॉर्डिंग अगर हम आपने कहीं किसी और डिमांड जोन में निफ्टी बैंक का सपोर्ट लेते हुए ट्रेड किया है तो आप उसको यहाँ पर थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग का सोच सकते हो अगर रहता है तो। अदरवाइज़ आप यहाँ से एक नए टारगेट के लिए वेट कर सकते हैं। अभी के लिए मैं ये वाला एरिया मार्क कर रहा हूँ जो कि मुझे लग रहा है थोड़ा बहुत रोक सकता है। बाकी इससे अलग हम बात करें रिलायंस के बारे में, तो देखिए रिलायंस में जो कैंडल आपको आज दिखी है वो कैंडल अपने आप में ही बहुत कुछ बता रही है। और इस कैंडल को आप अगर देखोगे तो अभी जो मैं एरिया आपको प्रीवियसली बोलता आया कि देखिए ये रिलायंस जो है साइडवेज है, रिलायंस साइडवेज है। अभी रिलायंस ने वो वाला कैंडल का एक मतलब जो एक कह सकते हो कि उस रेंज का अभी ब्रेकआउट दे दिया। अभी इसमें फ्रेश डिमांड जोन की बात करें तो फ्रेश डिमांड जोन अभी ये स्टॉक ऑल टाइम हाई पर है और ऑलमोस्ट इसने डेली पर बहुत अच्छी क्लोजिंग दी है। अभी वीक की भी कैंडल अगर इसके ऊपर क्लोज हो जाती है, थोड़ा बहुत यहाँ पर ही क्लोज हो जाती है, तो हमारे लिए ये समझ लो बहुत ज़्यादा अच्छी एक डिमांड जोन जैसा स्ट्रक्चर बन गया है। अगर हम डेली टाइम फ्रेम पे बात करें तो देखिए डेली टाइम फ्रेम पर एक ये एरिया है जो कि काफ़ी सही दिख रहा है, ऑलमोस्ट ये वाला एरिया, क्योंकि ये जो भी ब्रेकआउट हुआ है वो इसी एरिया से हुआ है, इसी एरिया ने एक न्यू ऑल टाइम हाई दिया है इस स्टॉक के लिए। तो एक सौ पच्चीस मिनट पर देखिए बहुत अच्छा क्वालिटी का डिमांड जोन दिख रहा है, क्योंकि यहाँ से देखिए क्या अच्छी कैंडल बनी है। लेकिन अभी मैं सेम बात बोलूँ, हो सकती जैसे सपोर्टेड अभी ये यहीं से एक रेड कैंडल बन जाए, यहाँ पर एंट्री दे, तो ये डिमांड जोन एक तरीके से वैलिड नहीं होगा, क्योंकि वो जो है मतलब थोड़ा बहुत मतलब काफ़ी ज़्यादा प्राइस वो हुआ है उसमें, कहते हैं उसको आ, मतलब जो भी चीज़ें हैं ना वो बहुत ज़्यादा इंस्टेंट हो रही हैं, तो इंस्टेंट चीज़ों का हम वेट नहीं करेंगे। अभी वहाँ हमें सेलिंग प्रेशर दिखेगा, ऑब्वियस सी बात है। तो अभी सेवेंटी फाइव मिनट पर देखें, सेवेंटी फाइव मिनट पर भी यही एरिया है, और पंद्रह मिनट पर देखें तो पंद्रह मिनट पर देखिए थोड़ा ये जो ऊपर से जो पूरा एरिया है ना डिमांड जोन का, ये वाला एरिया काफ़ी सही एरिया है, इवन ये वाला एरिया। तो आप इसमें अगर यहाँ पर अपॉर्चुनिटी मिले ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड के आसपास, तो आप इसमें इसको लॉन्ग कर सकते हैं यहाँ से। और अगर बात करें हम बैंक निफ्टी के बारे में, तो देखिए बैंक निफ्टी जो हमने आपको प्रॉपर प्राइस एक्शन इसमें बताया था, आप देख सकते हो कि कैसे A to Z price action follow हुआ है। अभी यहाँ पर कौन ट्रैप हुए होंगे, वो लोग ट्रैप हुए होंगे ना जो यहाँ पर एंट्री प्लान किए। मैं आपको पहले ही बोला था ये चीज़ कि हो सकता है देखिए अभी एक ट्रेंड लाइन जो बनी है इसका एक सपोर्ट लिया, उसके बाद लोग सोचेंगे कि ये तो फिर से फॉल हो रहा है, और फॉल होने के बाद यहाँ पर एक ब्रेकआउट हो गया और एक कैंडल काफ़ी अच्छी देखने को मिली है। वो लोग यहाँ पर देखिए इसने डायरेक्ट गैप डाउन किया तो उनका ट्रस्ट और ज़्यादा जीत लिया उसने उन, उन लोगों ने।
शॉर्ट्स वाले जो पोजीशन बना के बैठे होंगे, उनका ट्रस्ट जीता, उसने गैप डाउन ओपनिंग दी और गैप डाउन ओपनिंग के बाद देखो एक ग्रीन ग्रीन कैंडल बन गई। तो अभी उन लोगों को तो बहुत ही ज़्यादा इमोशनल डैमेज और प्लस मनी डैमेज हुआ होगा। तो अभी वही है ना कि डिमांड जोन और सप्लाई जोन अपने आप में इतने ज़्यादा स्ट्रांग है कि कोई भी चार्ट पैटर्न आप इनसे एनालाइज कर सकते हो कि वो वर्क करेगा या नहीं करेगा। तो और जो भी पैटर्न्स वगैरह बनते हैं ना, आप देख ही रहे हो, वो केवल और केवल डिमांड जोन और सप्लाई जोन के रिएक्शन से ही बनते हैं। अभी उसको कन्वेक्शनल पैटर्न वाले कन्वेक्शनल ट्रेडर उसको कुछ भी बोलते हैं कि अरे ये तो आ, हमारा सबमेटिकल ट्रायंगल है, कप एंड हैंडल है और आपका हेड एंड शोल्डर है, भाई कुछ भी बोलते हैं यार वो लोग। अभी इवन आप इसको भी देखोगे ना तो इसको भी आपको इस तरीके से दिखा देंगे कि ये देखो बिल्कुल कप एंड हैंडल, ये क्या बन रहा है, कुछ तो बन रहा है, इस तरीके से दिखा सकते हैं वो कि ये देखो आपका एक शोल्डर ये हो गया, दूसरा शोल्डर ये हो गया और ये तीसरा शोल्डर हो गया, हेड एंड शोल्डर बन रहा है, इसका ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट के बाद यहाँ से अच्छा खासा मार्केट फॉल होगी, क्रैश होगा। लेकिन उसने क्या किया, डिमांड जोन फॉलो किया, डिमांड जोन के बाद यहाँ से रिएक्शन देखने के लिए मिल रहा है आपको। तो वही चीज़ है ना कि ये चीज़ें जो भी पैटर्न वगैरह इतना ही अगर मार्केट ईजी होता तो हर कोई पैसा बना रहा होता इस चीज़ से। कोई पैटर्न को सीखना कोई ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं है, लेकिन ये डिमांड जोन सप्लाई जोन जो भी है ना वो बहुत ही ज़्यादा एक वाइड कॉन्सेप्ट है और कहते हैं ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसके बारे में इतना लोग बात नहीं करते हैं। लोगों को क्या है कि इंडिकेटर सेट करने हैं चार्ट पे, लोगों को कि अरे ये वाला एल्गो ट्रेडिंग लगाओ, ये लगाओ, वो लगाओ, लोगों का यही चीज़ है। तो मेन जो है ना, आप सब नॉइज़ हटा दो चार्ट से, केवल और केवल प्राइस एक्शन देखो, केवल और केवल कैंडलस्टिक देखो, जो मज़ा आएगा ना ट्रेडिंग में वो अलग ही लेवल का होगा। अगर आपको एक्यूरेसी मिल रही है ना अपनी ट्रेडिंग में इस टाइप से, बस आपको अपनी साइकोलॉजी को मेंटेन रखना है, आप इतना पैसा छापोगे कि कोई इतना छाप नहीं सकता है। ट्रेडिंग में बहुत ज़्यादा पैसा है, वो आपको पता ही है, ऑब्वियस सी बात। तो अभी सेवेंटी फाइव मिनट पर अगर हम देखें तो सेवेंटी फाइव मिनट पर देखो अभी ये डिमांड जोन टच करने के बाद कंसोलिडेशन टाइप हुआ है, और अगर पंद्रह मिनट पर अगर हम देखें तो पंद्रह मिनट पर भी पिक्चर क्लियर विजिबल है। तो अभी के लिए अगर इसमें मैं टारगेट की बात करूं तो एटलीस्ट देखो ये वाला एरिया जो आपको पहले मैंने कभी बताया होगा उसके हिसाब से एक ये एरिया आपको मार्क करके चलना है और इस एरिया में आपको वेट करना है कि यहाँ तक आता है ऑलमोस्ट सैंतालीस सात सौ बासठ तक। अगर यहाँ तक प्राइस आता है तो आपको यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग का सोचना है। अभी के लिए मेरे को तो निफ्टी बैंक यहाँ से बुलिश लग रहा है, केवल और केवल निफ्टी बैंक का चार्ट देखते हुए। बाकी रिलायंस स्ट्रांग है, निफ्टी स्ट्रांग है, बैंक निफ्टी स्ट्रांग है। और इससे अलग हम अब कुछ स्टॉक्स को देख लेते हैं बैंक निफ्टी वाले, उसके बाद हमें क्लियर कट कंफर्मेशन मिल जाएगा। तो अभी हम पहले देख लेते हैं H D F C bank को। तो H D F C bank का चार्ट आप ये देखिए, जो भी मैंने आपको प्रॉपर बताया था कि देखिए वीकली टाइम फ्रेम का डिमांड जोन है, वीकली टाइम फ्रेम के डिमांड जोन से ये रिएक्शन हमें देखने को मिला है।
और ये जो डेली कर एग्जीक्यूशन डेली पर जो एरिया मार्क किया हुआ था उस एरिया से, मतलब मैं आपको प्रॉपर क्या बताया, देखिए निफ्टी बैंक और बैंक अदर स्टॉक्स जब डिमांड जोन में एंट्री देंगे तब एक साथ डिमांड जोन जो एरिया मिलेगा ना आपको वो एरिया वर्क करेगा। अभी ये वाला गैप वाला एरिया था, ये मैं आपको क्लियर कट वीडियोस में बोला भी था कल। अगर यहाँ तक आता तो मेरे लिए और ज़्यादा बेस्ट होता कि मेरे को ये वाला डिमांड जोन मिल जाता। बाकी इसने यहाँ पर थोड़ा गैप डाउन ओपनिंग दी है और गैप डाउन ओपनिंग के बाद देखिए कितना अच्छा मोमेंटम दिखा है। और उसके बाद अभी ये अगर इसमें मैं बात करूँ, ड्राइंग को अगर रिमूव कर दूँ तो टारगेट की बात करूँ तो टारगेट देखिए मेरे लिए ये वाला रहेगा पहला टारगेट। कहीं ना कहीं ये भी बैंक निफ्टी के साथ साथ ही मैच होगा ये वाला एरिया। और वीकली टाइम फ्रेम पर डिमांड जोन तो हमारा मार्क ही किया हुआ है। बाकी ये डिमांड जोन एक ये क्लियर अभी भी बेस्ट है, इसमें जब भी अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो यहाँ से हम लॉन्ग कर सकते हैं। बाकी इसमें अभी के लिए मेरा टारगेट ये रहेगा seventy five minute one twenty five minute पर ये वाला एरिया। और बाकी हम देख लेते हैं एस बी I N का चार्ट। तो एस बी I N ने अभी ये जो एरिया था हमारा देखिए उसने एक बार रिएक्शन दिया और मतलब मल्टीपल टाइम्स रिएक्शन दिया, यहाँ से ये रिएक्शन दिया, फिर ये काफ़ी ऊपर गया और उसके बाद ये ब्रेकडाउन दिया, ब्रेकडाउन के बाद फिर से एक रिएक्शन मिला, रिएक्शन के बाद एक छोटे मोटे सप्लाई जोन से फिर से नीचे आया और उसने ये एरिया ऑलमोस्ट ब्रीच कर दिया। तो अभी एस बी I N की जो पिक्चर हमारे माइंड में पहले थी वो अब पिक्चर उतना ज़्यादा अच्छी नहीं है। अभी वीकली टाइम फ्रेम पर अगर बात करें तो वीकली टाइम फ्रेम पर देखिए ये एक ब्रेकआउट पॉइंट है, यहाँ से देखोगे आप तो इस एरिया ने पीछे के काफ़ी एरिया रिमूव करे हैं। तो अभी के लिए मैं ये वाला डिमांड जोन जो स्ट्रक्चर है, डिमांड जोन जैसा स्ट्रक्चर, इस डिमांड जोन जैसे स्ट्रक्चर को मार्क कर रहा हूँ। और अगर छोटे टाइम फ्रेम पे मैं जाऊँ एक सौ पच्चीस मिनट पर, तो एक सौ पच्चीस मिनट पर मेरे को देखो ये एरिया काफ़ी सही लग रहा है क्योंकि यहाँ से ये ओरिजिन है। बाकी पचहत्तर मिनट पर अगर हम बात करें तो पचहत्तर मिनट पर थोड़ा थोड़ा ये एरिया, आप इनको पूरे को कंबाइन करके ट्रेड कर सकते हो कि दस पॉइंट का देखिए ऑलमोस्ट ये रेंज है, तो उसके तरीके से ये आप मार्क कर सकते हो। तो अगर मैं ये इसमें मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि ये एटलीस्ट यहाँ आ जाए, यहाँ आने के बाद यहाँ से ऊपर जाए। अभी चलने के लिए देखो ये एग्रेसिव एरिया से चल रहा है कि यहाँ से एक बार प्राइस पहले भी चल चुका है, दूसरी बार यहाँ से चल रहा है, तो ये एक मल्टी टाइम टेस्टेड लेवल है। अगर थोड़ा बहुत सेलिंग देखने को मिलेगा तो आपको ये वाला लेवल या ये वाला लेवल देखने को मिल सकते हैं। तो हम इस वाले लेवल को थोड़ा ऊपर करते हुए यहाँ पर अलर्ट लगा देते हैं जिससे कि हमें पता लग जाए। बाकी इससे अलग हम बात कर लेते हैं आई सी आई सी आई बैंक की। तो देखिए आई सी आई सी आई बैंक का अगर पचहत्तर मिनट पर अगर आप देखोगे तो देखिए बिल्कुल क्लियर ट्रेंड लाइन जैसा जो स्ट्रक्चर है वो आपको दिख रहा है। लेकिन देखिए इसने इस एरिया में फिर से एंट्री नहीं दी, ये फिर से वहीं से चल गया। ये जो पुराना डिमांड जोन जैसा स्ट्रक्चर बना था यहाँ से वहीं से चल गया। तो अभी एक्सिस जो आई सी आई सी आई बैंक है मेरे को बुलिश लग रहा है, काफ़ी मतलब सॉलिड लग रहा है चार्ट इसका। इसमें टारगेट की बात करें तो हम टारगेट यही वाला रखेंगे एक हज़ार तीस वाला जो हमने पुराना टारगेट मार्क करके रखा है। तो S B I C I C I bank का यहाँ से अगर अच्छी कैंडल दिखती है आपको तो यहाँ से काफ़ी अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। बाकी बात करें एक्सिस बैंक की, तो एक्सिस बैंक देखिए डिमांड जोन जैसे स्ट्रक्चर में डेली का डिमांड जोन है और उसके साथ साथ वीकली का भी डिमांड जोन है, डेली का भी डिमांड जोन है। एक सौ पच्चीस मिनट पर काफ़ी अच्छा एग्जीक्यूशन है और उसके बाद देखिए ये भी सॉलिड लग रहा है। तो एटलीस्ट इसकी टारगेट की बात करूँ तो मुझे टारगेट ये वाला दिख रहा है। और देखिए ये जो भी लेवल मैंने आपको बताया है बैंक निफ्टी निफ्टी वगैरह में अगर सपोर्टेड ये ब्रीच होते हैं तो उसका मतलब ये नहीं है कि देखिए ये चीज़ जो वर्क ही नहीं कर रही है, कुछ ना कुछ तो ब्रीच होगा ही ना। डिमांड जोन ब्रीच होंगे, कभी सप्लाई जोन ब्रीच होंगे। वही चीज़ें हमें व्यू प्रिडिक्ट करती हैं कि अगर हमारा supply zone demand zone breach हो रहा है तो हम उसको उसके अकॉर्डिंग ये प्लान करेंगे ना कि अब यहाँ से मोमेंटम चेंज हो रहा है। तो वही चीज़ें हमें यहाँ पर डिमांड जोन और सप्लाई जोन के केसेस में दोनों में करना होता है। तो एज सच उसका मतलब कोई ये नहीं है कि अगर कोई डिमांड जोन ब्रीच हो गया तो ये तो स्टडीज़ वर्क नहीं कर रही हैं, ये सब कुछ भी हम जो सोचते हैं, तो एज सच कुछ नहीं है। बाकी आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियोस में काफ़ी मतलब समझ आ रहा है चीज़ें और दिख रहा है ये चीज़ें कि हाँ वर्क कर रही हैं, तो आप अपने फ्रेंड्स वगैरह को शेयर कर सकते हो और कमेंट करके हमें बता सकते हो। क्योंकि देखिए ये वीडियोस जितना आप शेयर करोगे अपने फ्रेंड्स वगैरह से और जिन पे इतना ज़्यादा रीच आएगी वो हमें मोटिवेट करेंगी, हम और ज़्यादा हाई क्वालिटी में कंटेंट निकालेंगे। तो और जो भी चीज़ें हम कर सकते हैं अपने एंड से वो करेंगे। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। Thank you.